median find करने के लिए हम पहले क्या करेंगा? पहला step होगा, हम इसमें कितना number है? इसको हम number भी बोल सकते है, value भी बोल सकते है और observation भी बोल सकते है तो इसमें कितना observation और number और value है उसको count करेंगे suppose 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो इसमें 7 numbers है, तो इसमें 7 numbers का मतलब क्या होगा? 7 इसको हम observation भी बोल सकते है इसको हम 7 values भी बोल सकते है यह जो 7 है 7 का मतलब क्या हो गया यह हो गया odd number इसमें जो भी number है total number कित क्या हो गया odd number हो गया जब odd number हमको ऐसे values मिलेंगे तो इसका जो middle number होगा middle number 1 होगा 1 ही middle number हमको मिलेगा लेकिन जोब event नमबर होगा suppose इसमें अभी 7 है अगर ये माल लो 8 होटा suppose इसमें total number 8 अगर होटा 8 क्या है? 8 even है तब क्या होगा? middle number हमको कितना मिलेगा? 2 middle number 2 middle number मिलेगा 2 middle number even number में मिलेगा 1 middle number odd number में मिलेगा तो अभी इसको हम solution केसे करेंगे? इसका solution ऐसे होगा पहला step होगा इसको हम increasing order में लिखेंगे suppose हम increasing order में इसको अगर लिखेंगे तो कैसा होगा 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7 यह होगे इसका increasing order increasing order का मतलब है smallest term से हम greatest term टक लिखेंगे यह जो number है इस number को हम number भी बोल सकते है value भी बोल सकते है, term भी बोल सकते है और observation भी बोल सकते है, कोई डिक्कत नहीं है इसमें तो अभी इसमें total number हो गया 7, 7 का मतलब है odd numbers, odd numbers means इसमें जो left hand side suppose यह left hand side में 3 number हमको मिला और यह right hand side में हमको 3 number मिला, इसका middle में one number है one number, so one number का मतलब यह जो middle में जो number है वह ही होगा, यह जो number है, तो यह number का, यह होगा middle number middle number मतलब यह होगा इसका median, so median equal to median equal to 4, यह होगा इसका answer again हम और एक example लेंगे median find करने के लिए यह जो number है, इसको हम पहले क्या करेंगे, इसको count करेंगे one, two, three, four, five, six, seven, eight total numbers कितना होगा, eight, eight का मतलब eight है even, eight होगा even number, तो even का मतलब क्या होगा, हमको middle में कितना मिलेगा middle में हमें two numbers मिलेगा, two numbers so two numbers हमको middle में मिलेंगे, so two numbers का मतलब हम क्या करेंगे जो two numbers में middle में मिलेगे, इसका हम average निकालेंगे average निकालेंगे तब ही इसका क्या आएगा median आएगा इसको हम average भी बोल सकते हैं और mean भी बोल सकते हैं mean और average दुनों सेम ही है तो अगर हम mean fine करें या average fine करें तो यह जो value है इस value का median तब ही इसका median fine हो पाएगा तो इसको हम क्या करेंगे पहले step में हम इसको increasing order में लिखेंगे तो increasing order में जो इसको लिखेंगे तो क्या होका one 2 होगा three four five six seven eight यह हो गया इसका increasing order तो जब higher increasing order में हो गया क्या और मने इसको हम left side में होगा left hand side में हो गया हो गया Maker that If the right hand side से एक number चैंशल हो yogurt hand side में एक number cancel होगा लेटेंड साइट में दुसरा नामबर केंसल करेंगे राइट हैंड जाये में किसे जब हम इभेण नंबर में मीजियान चाहेंगे दब हमें को तू नमबर मिलेगा इसमें हमको मिला two numbers तो इसका भी यह जो तो नूमबर है यह number का हम क्या करेंगे median फइन करेंगे इसको median हम कैसे find करेंगे तो median median equal to यह तो नूमबर हम add करेंगे पहले divided by two लिखेंगे median का मदलब क्या होगा यह जो डू नमबर है उसका average average हम निकालेंगे हम क्या निकालेंगे mean average भी इसको पोल सकते हैं हम mean भी पोल सकते हैं mean fine करने के लिए हम क्या करना पढ़ीapor यह दोनुो number यहां mean कि से fine होगा इन डोनों को पहले add करेंगे करने के बाद कितना number है 2 number है, 2 से divide करेंगे तो इसको जब डिवाइट करेंगे इसका अंसार आएगा 4.5 यह होगे इसका मीडियन वेलू कितना होगा 4.5 यह होगा इसका करेक्ट आंसार question 2 find the median of the following question 1 यह बहुत ही simple है तो इसका solution ऐसे आएगा पहले हमको यह लिखना पड़ेगा arranging the number in ascending order we get तो पहले smallest है हम greatest term तो लिखेंगे smallest term हो गया 5 next में 7 है फिर से 7 है next 15 होगा next कितना हैगा 16 तो उसका middle term क्या होगा here here the middle term is here the middle term is term is middle term क्या होगा 7 होगा तो middle term is 7 so the median is so the median is equal to 7 तो इसको हम एसे solve करेंगे to 12, 5, 13, 2, 8 solution इसको हम क्या करेंगे पहले arrange करेंगे first step में arranging arranging the numbers arranging the numbers in ascending order we get 2, 5, 8, 12 and 13 ऐसे होगा smaller से हम greatest टक लिखेंगे इसमें जो भी नमबर है इसको अगर हम मतलब क्या होगा इसमें जो पहले यह 2 term हो गया पहले यह 1 2 और यह left-hand side में 1 2 2 term हो गया राइट-hand side में 2 term हो गया इसका middle term क्या निकल क्या आ गया 8 आ गया so यह ही इसका median होगा here is 8 so the median is median is equal to 8 यह हो गया इसका answer question 3 को हम अभी arrange करेंगे ascending order में arranging the number in ascending order we get 81 86 99 99 and 100 तो इसमें middle term क्या होगा यह होगा इसका middle term क्योंकि इसमें left side यह होगा इसका middle term left-hand side में 2 value है right-hand side में 2 value है तो यह होगा इसका middle term therefore this is our median here the middle value is is 99 so the median is 99 question 4 तो इसको हम अभी arrange करेंगे ascending order में तो arranging the number in ascending order we get 10 20 20 40 50 50 and 50 तो यह जो value हमने arrange क्या smallest and greatest है तो इसका middle term कौन सा होगा middle term ही होगा तो इसकी left-hand side में 10 value है right-hand side में भी 10 value है तो यह होगा middle term here here the middle term is here the middle term और value कोई भी लिख सकता है नहीं है here the middle value और number भी लिख सकते है here the middle value is here the middle number is here the middle observation is ऐसे किसी एक statement लिखने से हो जाएगा here the middle value is equal तो कितना है इसमें middle value 40 है तो 40 लिखेंगे सो यह 40 middle value है middle value का मतलब हो गया क्या median so so the median is median is equal to 40 यह होगा answer इसको हम क्या करेंगे arrange करेंगे smallest से greatest तक ascending order में arrange करेंगे therefore arranging the number in ascending order we get 450, 500, 550, 600, 650 तो इसका middle का में यह है 550 है क्योंकि इसकी जो right hand side है right hand side में दो value है और left hand side में दो value है तो यह होगा इसका middle value therefore here the middle value is here the middle value is 550 so the median is median is 550 यह होगा इसका answer question C को हम arrange करेंगे ascending और descending किसी भी एक order में तो हम ascending order में arrange करेंगे so arranging the number in ascending order we get 81, 81, 91, 92, and 95 तो इसका middle term 91 होगा क्योंकि left hand side में 2 value है और right hand side में भी 2 value है तो इसका middle term क्या होगा 91 here the middle term is here the middle value is equal to 91 so the median is equal to 91 यह होगा इसका answer question C तो इसको हम arrange करेंगे ascending order में arranging the number in ascending order तो इसको हम ascending order में arrange करेंगे तो 3, 6, 12, 30, 24, 32, 33, 35, and 37 यह होगा तो इसमें total number है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 है तो इसमें पहले से 1, 2, 3, 4, 4 number को हम अगर इसको यह number हो गया left hand side का number one, two, three, four यह हो गया right hand side का number तो यह left hand side और यह right hand side का number है तो यह हो गया middle number क्योंकी equal number में left hand and right hand side में number हमने count किया तो यह हो गया middle number so हम क्या लिखेंगे here the middle value is here the middle value is कितना है 24 so the median is so the median is equal to 24 यह होगा इसका answer इसका हम median find करेंगे median find करने के लिए पहले हम इसको क्या करेंगे arranging ascending order में arrange करेंगे तो arranging the numbers in ascending order we get 4 5 6 20 25 28 28 32 and 33 अभी हम क्या करेंगे इसको count करेंगे कितनी total number है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो 9 number है 9 number का मतलब क्या होगा पहले हम left hand side में 4 number होगा और right hand side में 4 number होगा और middle में कितना होगा middle में होगा 1 number तो उसको 1 2 3 4 5 में जो number आएगा 5th position में जो number आएगा वही होगा उसका middle number और median here the median here the middle number is here the middle number is 25 so the median is so the median is equal to 25 यह उसका answer question 9 विसको number दिया है इस number को हम क्या करेंगे ascending order में लिखेंगे और descending order में भी लिख सकता है कोई दिकर नहीं arranging the numbers in ascending order we get तुसको जब हम arrange करेंगे तुसका below कैसे आएगा 6 आएगा 10 आएगा 12 आएगा 16 आएगा 22 आएगा 26 next आएगा 36 तो smallest से greatest क्लिकेंगे तुसमें अभी जब हम count करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 7 7 number है 7 number का मतलब क्या है 7 odd है 7 odd number odd number का मतलब क्या होगा middle में 1 number हैगा left hand side में कितना number हैगा 3 number रहेगा or right hand side में कितना number रहेगा 3 number to 3 number के बाद जो number start होगा वही होगा आएगा middle number 1 2 3 तो यह होगा middle number therefore here here the middle number is here the middle number is equal to 16 So, the median is, median is equal to 16, इह होगास का अंसर. Question 10, इसको अभी हम अर्ण, असंदिंग अर्णिंग अर्णिंग करेंगे, Therefore, arranging the number in ascending order, we get, इसको smallest, greatest अग लिखेंगे, smallest मतलब 18 होगा, smallest, next 20 आएगा, next 26 आएगा, next 29, next 30, next 33, next 40, तो इसका middle term find करने से इसका median आजाएगा, तो यह होगा इसका middle term, कैसे middle term होगा यह, क्योंकि इसके left hand side में 3 value है, और right hand side में भी 3 value है, तो इसे निकल के आएगा इसका middle term, तो हम इसे भी कर सकते हैं, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो 7 का मतलब odd number हो गया, odd number का मतलब क्या होगा, हम पहले left hand side में कितना number, 3 number लिखेंगे, और right hand side में कितना number होगा, 3 number होगा, और middle में 1 होगा, so 3 plus 1 plus 3 equal to 7 होगा, तो इसे भी हम कर सकते हैं, तो इसका middle number निकल के आए 29, here the middle number is equal to 29, so the median is, median is equal to 29, यह गासका.